नमस्कर, welcome to SJ22 मैं हूं आपका टीचर सोवंकर आज इंत्रो टू माया सेरीज का यह तेसरा वीडियो है इस वीडियो में हम लोग ग्रीट के बारे में सिखेंगे देखें हार ब्यू के अंदर माया में ग्रीट रहता है ग्रीट के बारे में क्या सिखेंगे? grid कैसे visibility on off करेंगे individual viewport में मतलब अलग-अलग viewport में हम अगर grid को off on करना चाहते हैं या पिर एक सथ hard view के grid को off करना चाहेंगे वो कैसे करेंगे and grid का color कैसे change करेंगे and और एक बात माया का unit setup होता है मतलब जैसे centimeter, meter, kilometer या समझ लिए inches वो कैसे change करेंगे वो पहले देखेंगे दिन grid के बारे में हम सिखेंगे तो चलिए start करते है unit setup चेंज करने के लिए आपको जाना पड़ेगा windows, setting preferences, preferences, preferences में जाके अब setting में click कीजिए यहाँ पे देखें working unit के जगा linear में यहाँ पे centimeter default रहता है आप इसके इस अब से यहाँ पे देखेंगे बहुत सार अधिया हुआ है inches, meter, foot, yard, millimeter अब जो चाहिए यहाँ से set कर सकते हैं save कर देंगे तो unit setup उसमें convert हो जाएगा दिन हम अगर इस viewport में grid को off करना चाहते हैं कैसे करेंगे तो देखें यहाँ पे उपर का पार्ट को बोलते है पैनल मेनु बर उसके बाद जो है पैनल टूल बर, पैनल टूल बर के अंदर देखें यहाँ पे छोटा सा आइकन है grid का यह देखें अभी on है इससे अगर off करेंगे देखें इस viewport में grid सो नहीं करेगा अब इसी तरह यह कैसे on off करेंगे अगर आप सब व्यू में एक साथ off करना चाहते हैं तो अब डिस्प्ले में जाएए यहाँ पे दीखें grid on है इसे off कीजिए तो देखें हर viewport में grid off हो जाएगा दिन हम grid का settings में अगर जाना चाहते है तो आप कोई भी व्यू का यहाँ पे grid जो आइकन है यहा आप यहां से जाके grid का settings on कर सकते हैं नहीं तो अब display में जाके grid के right side में dialogue box होता है यहां पे click करके grid का settings open कर सकते हैं अब यहां पे grid का settings में देखिए बहुत सारा option है मैं पहले क्या करूँगा edit में जाके reset setting करूँगा अगर पहले से कुछ मतलब मेरा change किया हुआ है और reset हो जाएगा अब मैं प्रस्क्रिप्टी व्यू में बड़ा करता हूँ और इसे right side में रखता हूँ अब first देखिए length and width length width मतलब यहां से यहां से यहां तक कितना unit है 12 unit मतलब 12 cm है यहां से यहां तक grid का size जो है 12 cm अब यहां से यहां तक 12 cm है अब यहां पे देखिए grid lines every है यहां पे 5 unit दिया हुआ है मतलब क्या एके grid को 5 divide किया हुआ है और यहां पे देखिए sub division जो है वो 5 किया हुआ है डिक है तो मैं फास्ट क्या कर रहाउ हूं लेंफंड विद को इह सब को में ग्रीट लाइन स्कों संब डिपीशन को मैं व canoe करकर अगर अपलाइ करता हूं देखे अब और यहां पर को अच्छे से पता चलेगा और यहां पर ग्रेड लाइन से ब्री को मैं 0 करता हूं यहां पर 1 किजिए जिरो लेता नहीं है आप देखिए यहां से आप क्यल्कुलेट करेंगे तो आपका पता चलेगा 12 सेंटीमेटर है मतलब यहां पर 24 हो रहा है और ग्रेड लाइन से यहां तक 12 सेंटीमेटर है और ग्रेड लाइन से यहां तक 12 सेंटीमेटर है और ग्रेड लाइन से एवरी मतलब एक ग्रेड के बीच में एक रहेगा और सब डीविशन एके ग्रीड को वान डिवाइट करेगा यह तीन ओप्सन होता है अगर यहां पर लेंद इन वीद को 12 के जगा वान करते है देन अपलाई करते है देखिए आपको अच्छे से पता चलेगा यहां से यहां तक वान सेंटीमेटर है अब एक देखिए यह में ड्रॉ कर रहा हूं स्पेयर को तो देखिए वो परफ्रेक्टली उसके इसाब से मैच हुआ है स्पेयर में जाहिए रेडियास वान मतलब वान सेंटीमेटर है तो ग्रीड के बारे में हम लोग क्या जाने लेंट्विट जो होता है कैसे काम करता है और गिट लाइन एबरी क्या है और सबडिबिजन क्या है ठीक है उसके बाद उसका कालर अब मैं एडिट रिसेट सेटिंग में वापस जाता हूं एपलाई करता हूं देखिए डीफॉल्ट जैसे था वह आ गया है अब में ज एकमिर्ट श्कine में पासे इपलर खरता हूं था दीफी करता हूं देखर उसके बीच वाल जammenले चेंज हो गया आप गरींश Ser55 हो गया है तोसे त veggie लाइन जो में लोगा ऑण-ओफ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं दिस्प्ले में एक्सिस को अपलाई करेंगे तो इक्सिस अप न हो जाएगा दिन-ठीकर-dous for axis जो है उसको अगर off करना है तो इसको बंद करके अगर apply करेंगे देखिए जैसे हर grid का size जो था उसी size में convert हो जाएगा देन मैं grid line को click off करूँगा तो देखो उसके बीच में जो lines रहता है वो off हो गया then subdivision lines जो है उसको अगर off करना है तो वो भी off हो जाएगा इसके नीचे एक option है prescriptive grid number अब अगर grid का number की सबसे show करना देखना चाहते है grid में तो आप on axis करके अगर apply करता हूँ देखो grid का जो number है कितना number है one two three four five then minus 10 इस तरफ है यहाँ से zero two x axis में five then ten इस तरफ minus minus उस तरफ भी minus y में plus अब अगर is view में जाएंगे ओ भी यहाँ पर आपको show करेगा orthographic में देखो hide किया हुआ है इसको on axis करके apply करते हैं देन यहाँ पर भी ऐसे करके show करेगा तो यह है prescriptive grid और यह है orthographic अब देखे along age है यहाँ पर भी along age है अगर apply करते हैं तो age का along जो side है वहाँ पर show करेगा और यहाँ पर इसका along side में show करेगा आप अगर चाहते हैं खुद की ही सबसे number एंड जो color एंड जो units जो होता है size का वह आप खुद की ही सबसे उच कर सकते हैं मैं edit में जाके reset setting करके apply करूंगा default आ जाएगा and color को भी मैं यहाँ पर default ऐसे drag करके जैसे color था ऐसे बापस करके apply कर दूंगा तो यह हो गया हमारा default setting तो यह था आज का tutorial का topic जो हम लोग अच्छी तरह से cover up कर लिये हैं I think यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो please like करे, share करे and subscribe करे मैंने चैनल क मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई